पिछली कक्षा में हम लोगों ने चित्र देखकर पहला अक्षर लिखना सीखा आज हम लोग चित्र देखकर सही अक्षर पर गोला बनाना सीखेंगे चित्र देखकर सही अक्षर पर गोला बनाईए बच्चों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर कई सारे चित्र दिये गये हैं उन चित्रों के नीचे तीन तीन अक्षर लिखे हुए हैं आप लोगों को चित्र देखकर उन तीन अक्षरों में से जो सही अक्षर हैं उस अक्षर पर गोला करना है यह क्या है बच्चों यह है उल्लू इन तीनों में से सही अक्षर कौन सा हैं इन तीनों में से सही अक्षर उ हैं उसे उल्लू इसलिए हम लोग उ को गोला करेंगे यह क्या है बच्चों यह है अनार इन तीनों में से सही अक्षर कौन सा हैं इन तीनों में से सही अक्षर अ हैं अ से अनार तो हम लोग अ को गोला करेंगे यह क्या है बच्चों यह है उन इन तीनों में से सही अक्षर कौन सा है इन तीनों में से सही अक्षर उ है उ से उन तो हम लोग उ को गोला करेंगे यहाँ पर सही अक्षर कौन सा है बच्चों यहाँ पर सही अक्षर ए है ए से एड़ी तो हम लोग ए को गोला करेंगे यहाँ पर सही अक्षर कौन सा है बच्चों यहाँ पर सही अक्षर है ए ऐ से ए न तो हम लोग ए को गोला करेंगे यह क्या है बच्चों यह है रिश्री यहाँ पर सही अक्षर कौन सा है यहाँ पर सही अक्षर है री री से रिशी तो हम लोग री को गोला करेंगे ये क्या है बच्चों? ये है आम इन तीनों में से सही अक्षर कौन सा है? इन तीनों में से सही अक्षर आ है आ से आम तो हम लोग क्या गोला करेंगे? हम लोग आ को गोला करेंगे अब ये क्या है बच्चो ये है ओखली ओखली का सही अक्षर कौन सा है इन में से सही अक्षर ओ है ओ से ओखली तो हम लोग ओ को गोला करेंगे अब ये क्या है बच्चो ये है अंगूर इन में से सही अक्षर कौन सा है? इन में से सही अक्षर अंग है अंग से अंगूर तो हम लोग क्या गोला करेंगे? हम लोग अंग को गोला करेंगे ये क्या है बच्चो? ये है इमली इमली का सही अक्षर कौन सा है? इन तीनों में से सही अक्षर ई है E से Emily तो हम लोग E को गोला करेंगे अब ये क्या है बच्चो ये है E इन तीनों में से सही अक्षर कौन सा है इन तीनों में से सही अक्षर E है जिसे हम लोग बड़ी E भी कहते हैं तो हम लोग इसको गोला करेंगे E से E अब ये क्या है बच्चो ये है औरत औरत का सही अक्षर कौन सा है? इन में से सही अक्षर ओ है ओ से औरत तो हम लोग ओ को गोला करेंगे बच्चों ये आप लोग का होमवक है आप लोगों को चितर देखकर सही अक्षर पर गोला बनाना है इसे आप लोग घर पर पूरा कीजिएगा Okay students, bye and have a nice day.